हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे फोर्ट विलियम कॉलेज। 10 जुलाई 1800 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। गवर्नर जो थे इसके, जिसने इसकी स्थापना करी, अगर क्वेश्चन आ जाए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना गवर्नर लॉर्ड वेलेजली ने की, जो उस वक्त के गवर्नर थे भारत के। इसमें पहले जो अध्यक्ष थे या हम डायरेक्टर कहें और प्रोफेसर भी थे, वो थे गिलक्राइस्ट, 1800 से लेकर 1804 तक। ये महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं क्योंकि इन्होंने ही जो है कि इन्होंने ही जो हिंदी के लिए जैसे मुंशी लल्लू लाल, सदा सुखलाल, इनको नियुक्त किया और उस पर हिंदी भाषा की पुस्तकें लिखने के लिए प्रेरित किया। उसके पश्चात इसमें जो है कैप्टन जेम्स मोआट 1806 से 1808, कैप्टन विलियम टेलर 1808 से 1823, मेजर विलियम प्राइस 1823 से 1831। अब इसमें प्रश्न आ जाता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज से संबंधित व्यक्ति नहीं है। कुछ क्वेश्चन इस तरह भी, भाषा मुंशी कौन रहे हैं, ये क्वेश्चन हम आगे देखेंगे। तो आपने ये देखना कौन कौन संबंधित है, Gilchrist, James Mowat, William Taylor और विलियम प्राइस। अब देखिए टेलर ये महत्वपूर्ण है इसमें, जो टेलर हैं और प्राइस, टेलर और प्राइस जो लास्ट वाले दो हैं, ने हिंदी अंग्रेजी शब्दकोश के क्या करी, स्थापना की थी। ठीक है, टेलर और प्राइस ने हिंदी अंग्रेजी शब्दकोश की स्थापना की थी, उनको रचा था। उसके पश्चात हिंदुस्तानी, ये क्वेश्चन आया हुआ है ये वाला, हिंदुस्तानी, हिंदुस्तानी के स्थान पर आधुनिक अर्थ में हिंदी नाम को स्थापित करने का जो काम है वो विलियम, मेजर विलियम प्राइस ने किया। किसने किया? प्राइस ने। क्वेश्चन पहले आया, हम गिलक्राइस्ट करते हैं, पर विलियम प्राइस ने किया जो हिंदुस्तानी के स्थान पर हिंदी के अर्थ में। तो पहले क्या था, फोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदुस्तानी विभाग होता था। ठीक है, जो हिंदी का जो विभाग था वो हिंदुस्तानी विभाग होता था। पर जब हिंदी के अर्थ में होने लगा इसका प्रयोग, विलियम प्राइस जो मेजर विलियम प्राइस थे उनके अनुसार, तो फोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदी विभाग की स्थापना हुई, तो अब उसे हिंदी विभाग कहा जाने लगा। इसमें भाषा मुंशी कौन थे? लल्लू लाल थे। इनकी रचना थी प्रेम सागर, सदल मिसल थे, यहाँ पे सदल आएगा, ये गलत हो गया, ये सदल मिश्र रहेगा। नचिकेता उपाख्यान इनकी रचना थी और 24 फरवरी अठारह सौ चौवन ईस्वी में सरकारी आज्ञा पत्र के अनुसार यह कॉलेज तोड़ दिया गया। मतलब कि क्या है कि जो अट्ठाईस सर विलियम प्राइस अठारह सौ तेईस इकतीस तक रहे इसमें प्रोफेसर, इसके बाद यहाँ किसी की नियुक्ति नहीं हुई, तो जो भाषा मुंशी थे वही जो है इसका इनका कार्य किया करते थे। इकतीस के बाद किसी भी जो प्रोफेसर की नियुक्ति नहीं हुई, भाषा मुंशी इस तरह के जो भी काम थे वो किया करते थे। और अठारह सौ चौवन में इसको एक आज्ञा पत्र के अनुसार तोड़ दिया गया। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।